बिहार के भोजपुर जिरे में एक वीडियो तेजी से वाइरल हो रहा है वीडियो में कुछ युवक पाकिस्तान जुन्दाबाद के नारे लगा रहा है ये वीडियो चांदी गाउं का बताया जा रहा है भोजपुर पुलिस अदिक्चक संजय सिंग ने देश विरोधी नारे लगाने वाले युवाव की पहचान कर प्रात्मी की दर्श करने के आदेश दिये हैं वीडियो में दिख रहा है कि एक ब्लू रंग का कपड़ा पहने हुए युवक वीडियो बना रहा है तो वहीं दो लड़कों ने हाथ में ट्रॉफी उठा रखी है इनके अगल बगल भी कई वक मौझूद हैं जो जीत के जस्न में ट्रॉफी के साथ घूमते दिख रहा है वहीं वक मार्च करते हुए देश विरोधी नारे भी लगा रहा है इस वीडियो के साथ एक मैसेज भी वाइरल हो रहा है जिसमें बताया जा रहा है कि चांदी जमीरा सडक के समीप स्थित नर्बीर पूर टोला में बैटमिंटन का फाइनल मैच का आयोजन किया गया था इस खेल में फाइनल मैच कोईलवर और चांदी की टीम के बीच खेला गया जिसमें चांदी की टीम ने जीत दर्ज की जीत दर्ज करने के बाद यूवकों ने खुसी में नारे लगाना सुरू कर दिया और फिर देश विरोधी नारे भी लगाने लगे वीडियो वाइरल होने के बाद से पुलिस महकमी में हडकम्त मच गया पुलिस वाइरल हो रहे वीडियो की जाच में जुट गई है इसके साथ थी वाइरल वीडियो में जितने भी वक दिख रहा है उनकी खोजबीन हो रही है इस वीडियो के सामने आने के बाद चादी थाना ध्यक्ष भी मामली की छान भी इन में जुट गया है अजया है